तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किन गलतियों की वजह से आपके व्हीकल, चाहे वो Activa हो, स्प्लेंडर हो, कोई भी स्कूटी हो या बाइक हो, उसकी warranty टाइम से पहले ख़त्म हो सकती है या फिर कंपनी की तरफ से डिनाई की जा सकती है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में आपको मैं कुछ ऐसा बताने वाला हूँ जिसका मुझे भी अंदाज़ा नहीं था कि इस वजह से भी warranty ख़त्म हो सकती है। फ़िलहाल मैं आपको Activa के ऑनर मैनुअल्स के अकॉर्डिंग warranty की डिटेल और उसके ख़त्म होने के कुछ रीजंस बताऊंगा जो ज़्यादातर बाकी व्हीकल्स पर भी अप्लाई होते हैं। सबसे पहले तो आप सब लोग जानते ही होंगे कि 2024 में आपको Activa पर तीन साल की warranty मिलती है, पर आप सब लोग शायद ये नहीं जानते होंगे कि ये warranty तीन साल या छत्तीस हज़ार किलोमीटर दोनों में से जो पहले पूरा हो जाए सिर्फ तब तक की होती है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपको Activa खरीदे अभी दो साल ही हुए हैं और आपकी Activa छत्तीस हज़ार किलोमीटर से भी ज़्यादा चल चुकी है तो आपकी warranty वहीं पर ख़त्म हो जाती है। और अगर आप warranty की टर्म्स और कंडीशंस फॉलो नहीं करते फिर भी आपकी व्हीकल्स की guarantee टाइम से पहले ख़त्म हो सकती है या फिर कंपनी की तरफ से डिनाई की जा सकती है। बैटरी और टायर की warranty आपको सीधा उसके मैन्युफैक्चरर से ही मिलती है और Activa में आपको बैटरी की warranty जो है वो सिर्फ 18 महीने या फिर बीस हज़ार किलोमीटर तक ही मिलती है। और अब आपको warranty void होने के कुछ मैं मेन रीजंस बताता हूँ। सबसे पहला रीज़न है अगर आप व्हीकल पर अनऑथराइज्ड ऑल्ट्रेशन और मॉडिफिकेशंस करते हैं, जैसे कि कुछ लोग अपनी स्कूटर पर मार्केट से मोबाइल चार्जर इंस्टॉल करवाते हैं और मार्केट वाले आपके व्हीकल्स की कुछ वायर्स को, बॉडी को काट वाट के फिर उसमें चार्जर फिट करके आपको दे देते हैं। इस वजह से व्हीकल के इलेक्ट्रिक पार्ट्स में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कंपनी आपको warranty देने से साफ मना कर सकती है। दूसरा रीज़न है अगर आप अपनी Activa को ऑथराइज सर्विस सेंटर से टाइमली सर्विस नहीं करवाते, जैसा कि Activa में आपको सबसे पहले सर्विस स्कूटी खरीदने के 15 से 30 दिन के अंदर या फिर साढ़े सात सौ से 1000 किलोमीटर चलने के अंदर करवानी ज़रूरी होती है। और इसी तरह से दूसरी सर्विस एक सौ पैंसठ से 180 दिन के अंदर या फिर 5000 से 6000 किलोमीटर चलने के अंदर तक करवानी होती है। इनमें से अगर कोई भी सर्विस आप मिस कर देते हैं या ऑथराइज सर्विस सेंटर से नहीं करवाते हैं तब भी आपके व्हीकल की warranty ख़त्म हो सकती है या कंपनी डिनाई कर सकती है। तीसरा, अगर आपके व्हीकल के ऑडोमीटर से छेड़छाड़ की गई है या कहीं से चेंज करवाया गया है जिसकी वजह से आपका व्हीकल एक्चुअल में कितना चल चुका है ये सही से पता नहीं लगाया जा सकता, फिर भी आपके व्हीकल की warranty जो है वो वॉइड हो सकती है। चौथा, अगर आपने व्हीकल कमर्शियल रेसेस, रैलीज या किसी रिकॉर्ड बनाने के पर्पज़ से यूज़ करते हैं फिर भी आपकी warranty void हो सकती है।
ये तो सिर्फ कुछ कंडीशंस थी जो मैंने आपके साथ Activa के यूज़र मैनुअल से शेयर की हैं। पूरी जानकारी के लिए आप अपने व्हीकल के यूज़र मैनुअल में warranty सेक्शन को ज़रूर चेक करें, क्योंकि कुछ व्हीकल्स के warranty सेक्शन में कुछ ऐसी कंडीशंस भी मेंशन होती हैं जिसके अकॉर्डिंग अगर आपने किसी से 10 या 20 दिन पुराना व्हीकल भी खरीदा है जो भी warranty में है और आपने उसको अपने नाम पर ट्रांसफ़र भी करवा लिया है, फिर भी कुछ कंपनीज या मैन्युफैक्चरर्स आपको उसकी warranty देने से साफ मना कर सकते हैं, क्योंकि उनके warranty के टर्म्स एंड कंडीशंस के अकॉर्डिंग जो warranty है वो सिर्फ फर्स्ट ऑनर के लिए ही एप्लीकेबल है और उन्होंने ये अपने यूज़र्स मैनुअल में भी अच्छे से मेंशन किया रहता है। ये बात जानकर मुझे भी बहुत हैरानी हुई थी और जब मैंने ऑनलाइन चेक किया तो ये रियलिटी थी और कुछ लोगों के साथ ऐसा हुआ भी था। तो इसलिए अगर आप भी किसी से अंडर warranty वाला कोई व्हीकल खरीदने की सोच रहे हैं तो पहले उस कंपनी से इन कंडीशंस को अच्छे से कंफर्म ज़रूर कर लें, ताकि आपको भी बाद में किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। Thank you so much for watching our video. इसी तरह की किसी नई जानकारी के साथ फिर दोबारा हाजिर होंगे एक नई वीडियो में।